तो इस वीडियो की मदद से आप जानेंगे कि व्हाट्सएप एप्लीकेशन पे कोई न्यू मैसेज के आते ही आप सेम मैसेज को कैसे ही शेयर करें आपके स्लैक के चैनल पे, वो भी ऑटोमेटिकली। तो मैंने Pabbly Connect की मदद से व्हाट्सएप और स्लैक एप्लीकेशन को इंटीग्रेट करके कुछ इस तरीके से ऑटोमेट किया है कि मैं जब भी कोई न्यू मैसेज रिसीव करता हूं मेरे व्हाट्सएप पे, तो उसके ऐसा होते ही उसकी डिटेल्स के बेसिस पे वो ऑटोमेटिकली मेरे स्लैक के चैनल पे उस मैसेज को शेयर कर देता है। तो ये सब कैसे होता है, आइए और देखिए।
तो प्रोसेस को शुरू करने के लिए आप अपने ब्राउज़र पर लिखिए pabbly dot com slash connect, then enter कर दीजिए। ऐसा करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे, जहां पर अगर आपने पहले कभी कोई अकाउंट क्रिएट नहीं करा है तो प्लीज़ इस साइन अप फ्री बटन का उपयोग करते हुए फ्री में एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। और अगर आप पहले से ही हमारी सर्विसेज का उपयोग कर रहे हैं तो साइन इन पे क्लिक कीजिए। साइन इन पे क्लिक करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly के ऑल ऐप सेक्शन की ओर, जहां करेंगे access now to Pabbly Connect. और ऐसा करते ही हम फाइनली आ जाएंगे हमारे अकाउंट की डैशबोर्ड पे, जहां हम करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो। और पहले इस वर्कफ्लो को कोई नाम देंगे, for example send WhatsApp messages to Slack channel automation. आप इसे कोई और नाम भी दे सकते हैं। ऐसा करने के बाद क्रिएट पे क्लिक कीजिए और क्रिएट पे क्लिक करते ही ये ले आएगा आपको Pabbly Connect के ट्रिगर और एक्शन विंडो की ओर, जहां पर ट्रिगर एप्लीकेशन कहती है जब ऐसा होता है। अब क्या होता है, जब भी हम किसी एप्लीकेशन से डेटा रिसीव करते हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, हमारी उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन से डेटा आ रहा है तो वो बन जाएगी हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन। और ऐसा होने पे एक्शन एप्लीकेशन कहती है तो ऐसा करो। अब क्या करो, जो डेटा आपने अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन में रिसीव किया है वो एक्शन एप्लीकेशन की मदद से किसी दूसरी एप्लीकेशन में फॉरवर्ड कर दीजिए। तो हमारे केस में क्या हो रहा है, हम जब भी हमारे व्हाट्सएप नंबर पे कोई मैसेज रिसीव करते हैं तो हम चाहते हैं उस सेम मैसेज को हमारे स्लैक के चैनल पे भेजना। तो उसके लिए यहाँ पर जो ट्रिगर एप्लीकेशन है वो हमें चूज़ करना होगा WhatsApp Cloud API को। और ऐसा करने के बाद यहाँ हमें चूज़ करना होगा ट्रिगर इवेंट, क्योंकि ट्रिगर इवेंट वो इवेंट होता है जिसकी बेसिस पे हम हमारी वर्कफ्लो को स्टार्ट करना चाहते हैं। तो अगर इसके ड्रॉप डाउन में आते हैं तो एक ट्रिगर इवेंट मिलता है मैसेज नोटिफिकेशन को, हम उसको चूज़ करेंगे। ऐसा करने के बाद आप देख सकते हैं हमें मिल जाता है एक वेबहुक यूआरएल। तो भला ये वेबहुक यूआरएल किस लिए, तो वो इसलिए क्योंकि हम जानते हैं कि Pabbly Connect और WhatsApp Cloud API ये दोनों अलग-अलग एप्लीकेशन है, और अगर हम चाहते हैं इन दोनों एप्लीकेशन के बीच में कोई इंटीग्रेशन हो जिसकी बेसिस पे हम जो डेटा है वो रिसीव कर सके हमारे WhatsApp Cloud API की मदद से Pabbly Connect के इस वर्कफ्लो में, तो उसके लिए हमें इसका उपयोग करना होगा, क्योंकि वेबहुक यूआरएल वो यूआरएल होता है जो मदद करता है डेटा ट्रांसफ़र करने में किन्हीं भी दो एप्लीकेशन के बीच में। तो मैं आपको बता दूं, अगर कभी आपने पहले WhatsApp Cloud API का कनेक्शन स्टैब्लिश नहीं किया है या फिर आप अगर उसके बारे में कुछ डिटेल एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेक्शन में आइए, इस क्लिक here button पे क्लिक कीजिए।
ऐसा करने के बाद ये आपको लेकर आएगा यहाँ पर WhatsApp Cloud API के लिए, जहाँ पर आप कैसे ही इसका सेटअप कर सकते हैं उसका वीडियो देख सकते हैं। इसको आप ओपन कीजिए और स्टेप बाय स्टेप आपको उसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी। देन आपको लेटर ऑन एक परमानेंट टोकन भी यहाँ जनरेट करना पड़ेगा, तो वो परमानेंट टोकन कैसे जनरेट करते हैं वो भी स्टेप्स आपको यहाँ मिल जाएगी। और इसके अलावा अगर आप WhatsApp Cloud API को ट्रिगर में उपयोग कर रहे हैं तो वो कैसे ही करना है उसकी डिटेल्स भी आपको यहाँ आगे पूरी मिल जाती है। तो मैं आपको बता दूं कि फ़िलहाल अगर अगर आप थोड़ा बहुत भी जानते हैं या फिर कह सकते हैं अगर आपने ये कनेक्शन स्टैब्लिश किया हुआ है तो आपको करना क्या होगा, आपको बस ये वेबहुक यूआरएल को यहाँ से कॉपी करना होगा। ये कॉपी करने के बाद आप न्यू टैब में ओपन कीजिए developers.facebook.com को, और ऐसा करते ही ये आपको लेकर आएगा इसकी डैशबोर्ड की ओर, जहाँ से आप जाएंगे इसकी माई एप्लीकेशन सेक्शन में, और माई एप्लीकेशन में आने के बाद आपको आपकी एडमिन एप्लीकेशन को यहाँ से चूज़ करना है। वो चूज़ करते ही आपको लेफ्ट हैंड साइड पे मिल जाएगा व्हाट्सएप का ऑप्शन, जहाँ पर आप जाइए इसकी कॉन्फ़िगरेशन में। कॉन्फ़िगरेशन में पहुँचते ही आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपके वेबहुक यूआरएल को ऐड करने का। तो वो वेबहुक यूआरएल को ऐड करेंगे क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे जैसे ही कोई मैसेज आए तो वो हमें यहाँ पर यहाँ मिल जाए उसकी डिटेल्स। अब वो मैसेज की डिटेल्स यहाँ आ जाएगी तभी हम इस वर्कफ्लो की मदद से उसको हमारी एक्शन एप्लीकेशन में भेज पाएंगे, राइट। तो वो वेबहुक यूआरएल आपने देखा, मैंने यहाँ कॉपी किया है। अब मैं यहाँ आता हूँ दोबारा और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये कॉल बैक यूआरएल का ऑप्शन, इसके अंदर ये भी है वेबहुक सेक्शन के अंदर। तो ये कॉल बैक यूआरएल में आप एडिट सेक्शन में जाइए, देन यहाँ पर वो वेबहुक यूआरएल को पेस्ट कर दीजिए। अब वेबहुक यूआरएल तो आपने पेस्ट कर दिया है, लेकिन यहाँ डालना होगा एक वेरीफाइड टोकन। तो वेरीफाइड टोकन के लिए मैं आपको बता दूं, जब आप क्लिक here पे आते हैं ना, जहाँ मैंने आपको इस वीडियोज़ के बारे में बताया था, यहाँ आपको इसके स्टेप थ्री में मिल जाता है वेरीफाइड टोकन। तो ये रहा वो टोकन, इसको यहाँ से सिंपली सिलेक्ट कीजिए, कॉपी कीजिए और उसको वेरीफाई टोकन के सेक्शन में पेस्ट कर लीजिए। ऐसा करने के बाद जैसे क्लिक करेंगे वेरीफाई एंड सेव पे, तो हमारा जो ये कॉन्फ़िगरेशन है ये ऑलमोस्ट यहाँ कंप्लीट हो जाता है। ऑलमोस्ट इसलिए क्योंकि अब यहाँ पर हमको एक वेबहुक फील्ड भी सिलेक्ट करनी पड़ेगी, तो उसके लिए हम जाएंगे इसके मैनेज सेक्शन में और देन यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस मैसेज वाले जो ऑप्शन है इसको हम सब्सक्राइब करेंगे। मैसेज वाले सेक्शन को आप यहाँ पे सब्सक्राइब कर दीजिए और यहाँ क्या हुआ कि आप सक्सेसफुली सब्सक्राइब कर चुके हैं मैसेजेस के लिए। देन डन पे क्लिक कीजिए और मैं आपको बता दूं यहाँ पर फाइनली जो आपका कनेक्शन है ये स्टैब्लिश हो चुका है। अब कनेक्शन यहाँ स्टैब्लिश हो चुका है तो आप देख रहे हैं यहाँ ये वेट कर रहा है एक वेबहुक रिस्पॉन्स के कैप्चर होने का। तो ये वेबहुक रिस्पॉन्स कैसे आएगा, जब जिस नंबर से आपने आपका WhatsApp Cloud API का जो कनेक्शन है ना वो स्टैब्लिश किया है ना, उस नंबर पे अगर आप कोई व्हाट्सएप मैसेज भेजेंगे तो मीन्स उस नंबर पे किसी ने व्हाट्सएप के द्वारा अगर मैसेज भेजा तो यहाँ पर क्या होगा, उसका रिस्पॉन्स आ जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं अपने फ़ोन से वो जो पर्टिकुलर नंबर है जिससे मैंने ये कनेक्शन स्टैब्लिश किया है उस पर मैं व्हाट्सएप मैसेज भेज रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने वो व्हाट्सएप मैसेज सेंड कर दिया है और उसका रिस्पॉन्स बस आप देखेंगे यहाँ आता ही होगा, क्योंकि मैंने क्या किया है, मैंने ये जो वेबहुक का यूआरएल है ना वो ऐड किया है मेरे उस अकाउंट के साथ। तो आप देख सकते हैं यहाँ अभी अभी एक मुझे रिस्पॉन्स आया है जिसके अंदर मैं आपको बता दूँ, ये जो मैंने मैसेज सेंड किया है आप देख सकते हैं ये एक मैसेज है, मैंने खुद लिखा है व्हाट्सएप पे और उसके बाद मैंने यहाँ पर उसको भेज दिया है। इसके अलावा जिस नंबर से वो, जो मैसेज है वो आया है वो भी हमको यहाँ पर मिल जाता है और देन ये रहा वो फ्रॉम नंबर। और इसके अलावा बस यही दो मेन डिटेल्स है जो जिनकी हमें ज़रूरत पड़ती है, तो वो यहाँ आ चुकी है। तो अब यहाँ पर हम क्या चाहते हैं, ये जो सेम मैसेज हमको आया ना हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, हम चाहते हैं वो हमारे स्लैक के चैनल पे चला जाए। तो उसके लिए यहाँ पर एक्शन एप्लीकेशन में हम चूज़ करेंगे एप्लीकेशन को जो कि है स्लैक। और ऐसा करने के बाद यहाँ हमें चूज़ करना है एक्शन इवेंट कि हम हमारे स्लैक एप्लीकेशन में क्या करवाना चाह रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें मिल जाते हैं ड्रॉप डाउन में बहुत सारे एक्शन इवेंट, जिसमें से मैं चूज़ करूँगा सेंड चैनल मैसेज को। और देन मेरे स्लैक के अकाउंट को मेरे Pabbly Connect के इस वर्कफ्लो में कनेक्ट करने के लिए मुझे क्लिक करना होगा कनेक्ट पे, देन करना होगा एक new connection establish, then connect with Slack. तो यहाँ पर जब आप कनेक्शन स्टैब्लिश करें आपके स्लैक के चैनल का, तो आपको यहाँ डालना होगा टोकन टाइप में या तो यूज़र या फिर बॉट। तो क्या डालना है वो आपको अगर डिसाइड करना है तो आप जाइए स्लैक टोकन्स हेयर की ओर, और, हेयर पे आते ही आपको पता चलेंगे कि फॉलोइंग परमिशंस जो आपको मिलती है अगर आप डालते हैं वहाँ पर यूज़र, तो ये रही वो परमिशंस जो आपको मिल जाती है। और इन केस अगर आप डालेंगे बॉट तो आपको ये परमिशंस मिलेंगी। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल डाल देता हूँ यूज़र और उसके बाद सेव पे क्लिक कर देता हूँ। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर बस मुझे अलाउ करना है, क्योंकि मैंने पहले ही मेरे स्लैक की जो एप्लीकेशन है ना उसको मेरे इस ब्राउज़र में लॉगिन किया हुआ है। तो बस अलाउ पे क्लिक करते ही विद इन सेकेंड्स यहाँ पर इसका जो ऑथोराइजेशन है वो सक्सेसफुल हो जाता है। ऐसा होते ही यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन मुझे मिलता है सिलेक्ट करने का मेरे स्लैक के चैनल को। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने मेरे स्लैक की एप्लीकेशन में बहुत सारे चैनल्स क्रिएट किए हुए हैं, उसमें से एक चैनल मैंने क्रिएट किया है व्हाट्सएप मैसेजेस के नाम पे। तो अगर मैं आता हूँ मेरी वर्कफ्लो की ओर और इसके ड्रॉप डाउन में आता हूँ तो आप देख सकते हैं वो सारे चैनल्स जो मैंने क्रिएट किए हैं। आपने भी अगर एक से ज़्यादा चैनल क्रिएट किए हैं तो आपको यहाँ दिख जाएंगे, उसमें से आप चूज़ कर लीजिए वो पर्टिकुलर चैनल जिस पे आप ये मैसेज शेयर करना चाहते हैं। ऐसा करने के बाद यहाँ हमें क्या करना है, यहाँ हमको वो मैसेज भेजना है कि भाई कि हमें हमारे व्हाट्सएप के थ्रू क्या मैसेज आया है। तो यहाँ पर वो जो मैसेज है वो तो हम पेस्ट करेंगे ही, इसके अलावा यहाँ हम कुछ लिख सकते हैं जैसे हेलो टीम, क्योंकि लगभग हम हमारे टीम के साथ ही ये इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। Like we have got a new message on our WhatsApp number, कि हमें एक न्यू मैसेज मिला है हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने टाइप कर दिया है और उसके बाद यहाँ हम डिटेल्स ऐड कर सकते हैं और वो इस तरीके से the message is sent by, अब यहाँ पर किन के द्वारा वो मैसेज सेंड हुआ है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैं ये मैसेज टाइप कर रहा हूँ, साथ ही साथ यहाँ पर मुझे insert data from previous tab का यहाँ ऑप्शन मिल रहा है और वो प्रीवियस टैब क्या थी, WhatsApp Cloud API की। तो इसके आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन सेक्शन है जिसमें वो कंप्लीट डिटेल्स मिल जाती है जो मुझे मिली है मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज आने पर, राइट। तो यहाँ पर जो मैं मैसेज लिख रहा हूँ उसकी डिटेल शेयर करना चाह रहा हूँ, तो मैसेज किसके द्वारा आया है वो डिटेल भी आप यहाँ देख सकते हैं। ये कि वो नाम अगर उनके प्रोफाइल का जो भी नाम रख के रखते हैं ना वो लोग व्हाट्सएप पे, तो वो नेम यहाँ आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने पेबली डाला था तो इस वजह से पेबली आया है। तो the message is sent by, और उसके बाद ये जो ऑप्शन है ना इसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करते ही क्या होगा, यहाँ पर ये डेटा जो है जो हमको मिला है हमारे प्रीवियस टैब से वो यहाँ मैप हो जाएगा। और मैप होने से क्या होगा, जब रियल टाइम पे कोई न्यू मैसेज मुझे रिसीव होगा ना किसी दूसरे व्हाट्सएप नंबर से या कहीं से भी, तो यहाँ पर उसकी डिटेल्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी हमारी वर्क फ्लो में। और इसके ऐसा होते ही हम क्या चाह रहे हैं, हमारे स्लैक के चैनल पे सारी डिटेल्स आ जाए वो मैसेज के साथ, तो वो न्यू नेम भी यहाँ पर आ जाएगा, हमारे स्लैक के चैनल पे आ जाएगा। तो इसलिए आप जो भी मैसेज यहाँ पर लिखें उसके बाद जो वैल्यू आपको आपके ट्रिगर से मिली है उसको आप सिलेक्ट करके यहाँ मैप कर लीजिए ताकि रियल टाइम पे वो जो डिटेल्स है वो वेरी हो सके। तो यहाँ जिनके द्वारा मैसेज मिला है वो मैंने लिख दिया है। देन उसके बाद मैं एंटर करने के बाद कुछ और डिटेल्स डाल देता हूँ, जैसे the number from which we have got this message is, और उसके बाद जो नंबर है जहाँ से मैसेज आया है, क्योंकि हमारी टीम को नाम पता चल गया है, प्लस उनको वो नंबर भी पता चल जाए ताकि वो उस हिसाब से उनको रिप्लाई कर सके। तो वो नंबर क्या है वो यहाँ हमको मिल जाता है फ्रॉम में, ठीक है। फ्रॉम हमेशा, क्योंकि ये नया नंबर यहाँ पर आएगा, दूसरे नंबर से आ रहा है, तो उसको यहाँ पर हमको मैप करना है। ऐसा करने के बाद एंटर कीजिए और यहाँ पर एक और बार कुछ अगर आप टाइप करना चाहते हैं, क्योंकि जो मैसेज है अभी मेन वो बचा हुआ है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एंड दी मैसेज इज़, कि जो मैसेज है अब वो क्या है। तो वो मैसेजेस करने के बाद मैं यहाँ पर वो जो मुझे मैसेज मिला है ना, ये रहा कंप्लीट टेक्स्ट बॉडी वाला, उसको यहाँ मैप कर देता हूँ। और देन उसके बाद यहाँ पर मैं इस कन्वर्सेशन को एंड करूँगा एक बार सिर्फ ये लिख के please go through it and reply accordingly.
ओके, तो यहाँ मैंने ये कंप्लीट मैसेज लिख दिया है। देन टीम को कर देता हूँ रिगार्ड्स, और यहाँ आप देख सकते हैं ये जो पूरा कंप्लीट मैसेज है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर slack channel मेरा सिलेक्ट कर लिया है। मैसेज जो है मैंने यहाँ जो भी मैनुअली टाइप किया है ये हमेशा एज इट इज़ रहेगा, लेकिन जो डिटेल्स मैंने यहाँ मैप करी है ना वो हमेशा नए मैसेज के साथ वेरी होगी। हमेशा नेम चेंज होगा, नंबर चेंज होगा और इसके अलावा जो मैसेज है वो भी चेंज होगा। तो आप भी कुछ ऐसे ही तरीके से मैसेज क्रिएट कर लीजिए और अगर कोई इमेज यूआरएल है तो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं और भी कोई डिटेल्स हो आपके पास तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो मेन रिक्वायर्ड डिटेल्स है बस आप वो ज़रूर फिल कीजिएगा। तो मैंने मेन जो रिक्वायर्ड डिटेल्स है वो यहाँ फिल कर दी है। ऐसा करने के बाद मैं जैसे ही क्लिक करूँगा इस save and send test request button पे तो होगा क्या, मेरे इस स्लैक के चैनल पे वो जो पर्टिकुलर मैसेज जो मैंने अभी रिसीव किया है ना वो यहाँ सेंड हो जाएगा। तो अब मैं क्लिक करके आपको बता देता हूँ कि कैसे ही वो हमें हमारे स्लैक के चैनल पे दिखाई देता है। तो यहाँ पर रिस्पॉन्स आ रहा है ओके, दैट मीन्स कि जो मैसेज है वो जा चुका है। तो मैं आता हूँ मेरे स्लैक के चैनल पर और आप देख सकते हैं एक मैसेज जो अभी अभी आया है टुडे में बता रहा है कि hello team, we have got a new message on our WhatsApp number, the message is sent by Pabbly, जो उनका नाम था और जो नंबर है वो आ गया है और एज वेल एज जो उसके अंदर मैसेज था वो यहाँ पर आ चुका है। तो है ना कितना ही ऑसम ऑटोमेशन ये। और यहाँ पर ये जो वर्कफ्लो कंप्लीट हो चुकी होती है तो मैं आपको बता दूँ आपको क्लिक करना होता है सेव पे, बट यहाँ मैं आपको बोलूँगा कि इस बीच में आप एक और स्टेप आपको जोड़नी होगी, और वो किस लिए, क्योंकि हम यहाँ पर एक स्टेप जोड़ेंगे और वो कहेगी कि जब भी हमारे को फ्रॉम अवेलेबल हो हमारे मैसेज में, लाइक कि जब भी कोई नंबर से हमको मैसेज आए तब ही हमारी ये वर्कफ्लो यहाँ पर काम करे। क्योंकि अगर आप इसके ट्रिगर देखते हैं ना मैसेज नोटिफिकेशन वाला, तो वो ट्रिगर में आपको और भी चीज़ें मिलती है कि जब जैसे कोई न्यू मैसेज चला भी जाए या कोई नया मैसेज डिलीवर भी हो तो उसके ऐसा होने पर भी यहाँ पर ये वर्कफ्लो काम करेगी। तो हमें क्या चाहिए कि सिर्फ हमारे जब व्हाट्सएप नंबर पे किसी के द्वारा मैसेज आए तब ही हमारे स्लैक के चैनल पे वो जो व्हाट्सएप मैसेज है वो चला जाए। तो उसके लिए यहाँ इस बीच में जो एक्शन स्टेप हम जोड़ेंगे वो है फिल्टर बाय पैबली। और मैं आपको बता दूं कि फिल्टर बाय पैबली एक फ्री टास्क है पैबली के द्वारा। इसका ये मतलब है कि पैबली आपको इसके लिए कुछ भी चार्ज नहीं करता है। तो फिल्टर बाय पैबली क्यों? क्योंकि फिल्टर बाय पैबली काम करता है इफ़ कंडीशन पे, कि अगर कोई पर्टिकुलर कंडीशन फुलफिल होती है तब ही जाके हमारी वर्कफ्लो आगे काम करे। तो वो पर्टिकुलर कंडीशन क्या होगी, तो उसके लिए यहाँ पर जो सिलेक्ट लेबल है ना वहाँ जाकर हम हमारे ट्रिगर से जो हमको फ्रॉम मिला है ना, ये entity zero changes zero value message from, ये अगर ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है, कि अगर ये है हमारे ट्रिगर के द्वारा हमें ये मिलता है तब ही जाके हमारी वर्कफ्लो आगे एग्जीक्यूट हो। तो इसलिए यहाँ सिलेक्ट कर लीजिएगा लेबल फ्रॉम वाला, एग्जिस्ट चूज़ कीजिएगा और क्लिक कीजिएगा save and send test request पे। तो यहाँ आपको स्टेटस बताएगा सक्सेस और कंडीशन इज़ ट्रू। तो अब मैं आपको बता दूं फाइनली हमारी ये वर्क फ्लो यहाँ कंप्लीट हो चुकी है और इसको अब हम सेव पे क्लिक करके सेव कर देते हैं। तो यहाँ डेटा भी सेव हो चुका है। अब रियल टाइम में जैसे ही हमारे उस व्हाट्सएप नंबर पे कोई मैसेज आएगा तो इंस्टेंटली जैसे ही वो मैसेज आया हमारे व्हाट्सएप पे, हमारे स्लैक के चैनल पे भी यहाँ एक मैसेज आ जाएगा। तो वो टेस्ट करके दिखाने के लिए बस मैं अब यहाँ से क्या करने वाला हूँ, एक और मैसेज मैंने यहाँ टाइप किया है और वो मैसेज है hello is this JD interior design, ठीक है, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो चैनल क्रिएट किया है वो जेडी इंटीरियर डिज़ाइन के ही नाम पे क्रिएट किया है। तो मान के चलते हैं कि कोई हमसे पूछ रहा है कि क्या ये जेडी इंटीरियर डिज़ाइन ही है, तो इसलिए उसने यहाँ हमको व्हाट्सएप के द्वारा हमारे व्हाट्सएप पे एक मैसेज भेजा और आप देख सकते हैं यहाँ तुरंत एक मैसेज आ गया है मुझे और वो कहता है hello team, we have got a new message on our WhatsApp number और सेंड बाय पैबली। रीज़न क्या है, और ये नंबर भी आप देख सकते हैं सेम ही है क्योंकि मेरे पास हाल फिलहाल अभी एक ही व्हाट्सएप है, इस वजह से मैं अभी उसी के द्वारा ये मैसेज भेज रहा हूँ। बट मैं आपको बता दूँ रियल टाइम में आपको जो भी मैसेज भेजेगा ना व्हाट्सएप के द्वारा तो आपको उनके मैसेजेस रिसीव होंगे। सिर्फ ये वर्कफ्लो क्रिएट करते वक्त एक ही नंबर से नहीं चलेगा, जैसे जैसे लोग आपको मैसेजेस भेजते जाएंगे वैसे वैसे आप उसको यहाँ रिसीव कर लेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने आपको मैसेज बताया था hello is this JD interior design, यहाँ पर वो मैसेज आ चुका है। तो मतलब हमारी ये वर्कफ्लो जो है ये काम कर रही है और ये ऑटोमेशन सक्सेसफुल रहा हमारा। और मैं आपको बता दूं इसी तरीके से काम करता रहेगा जब तक यहाँ पर हमारी ये वर्कफ्लो ऑन रहेगी। अब आप सब कुछ Pabbly Connect के ऊपर छोड़ दीजिए, जैसे जैसे मैसेजेस आते जाएंगे वैसे वैसे वो हम हमारी एक्शन एप्लीकेशन जो अभी हमारी कंडीशन में स्लैक है, आपको दूसरी एप्लीकेशन का भी उपयोग कर रहे हैं तो वो आप कर सकते हैं, तो उस पर जाते चलेंगे। एक और ख़ास बात, यहाँ ये जो मैंने वर्कफ्लो क्रिएट करी है इसका जो लिंक है वो मैं आप सबके साथ शेयर करूँगा और वो लिंक आपको मिल जाएगा मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ। तो अगर आप मेरी सेम वर्कफ्लो को आपके अकाउंट में, Pabbly Connect के अकाउंट में फ्री में ओपन करके देखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल ही ऐसा कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं एक बात और आपको बता दूं कि अगर आप चाहते हैं ये सेम वर्कफ्लो को इंस्टेंटली क्रिएट करना तो आप मेरी इस वर्कफ्लो को क्लोन करके भी ऐसा कर सकते हैं।
तो था ना आसान। और ऐसे ही आसान ऑटोमेशंस के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल तो वो हमें बता दीजिए forum dot Pabbly dot com पे। और एक बार हमारी प्राइसिंग लिंक भी जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।